जय जगन्नाथ फ्रेंड्स, आज ना बिना प्याज लहसुन का chhole बनाएँगे और बिना टमाटर का भी कैसे बनाते हैं मैं बता दूँगी। ये देखिए, चना मैंने भिगो करके रख दिया था एक घंटा के लिए। गर्म पानी में आप 40 मिनट भी भिगा सकते हैं। और ये बिल्कुल फूल चुका है एक घंटे में। अब इसको एक प्रेशर कुकर में डालना है और इसमें जितना उबलने के लिए पानी चाहिए उतना डालना है। मैं दो गिलास डाल रही हूँ इसमें। अब मैं एक आलू काट के इसमें डाल रही हूँ, थोड़ा सा नारियल काट के डाल रही हूँ और हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा तेल डालेंगे, कुकिंग ऑयल जो हम बनाते हैं सब्जियाँ उसी में से एक चम्मच डाल देंगे तेल, ताकि वो जो प्रेशर कुकर का सीटी लगे तो बाहर निकल के पानी ना आए। देखिए सीटी लगते समय आप देख रहे हैं बिल्कुल क्लीन है ऊपर का हिस्सा। अब चना हो गया है, बॉयल आ चुका है इसमें तीन सीटियाँ लगने के बाद। अब मैं इसमें चेक कर रही हूँ, देखिए छोला अभी बिल्कुल गल चुका है। अब एक मिक्सी जार ले लेना है, इसमें एक टमाटर, हरी मिर्च दो ठो मैं डाल रही हूँ, काजू थोड़ा सा डाल रही हूँ और गाजर डाल रही हूँ। टमाटर के जगह आप गाजर भी डाल सकते हैं कलर के लिए और टेस्ट के लिए मैं बाद में बता दूँगी। इसमें मगज़ मैंने दो चम्मच ले लिया है। थोड़ा सा पानी डाल करके इसको पीस लेना है। अभी कढ़ाई गरम हो गया है। अब हम साबुत जीरा डालेंगे एक चम्मच, सूखी मिर्च एक चम्मच काट के डाल रही हूँ इसमें। खड़ा मसाला भून करके मैं इसमें डाल रही हूँ कूट के एक चम्मच। हींग थोड़ा सा डालना है आपको, हाफ चम्मच, आधा चम्मच डालना है। अब इसको थोड़ा सा भून लेना है। अब हमें इसमें मसाला डालना है जो मैंने पीस के रखा था। मसाला डालने के बाद हम इसको चला लेंगे थोड़ा सा। ये खाने में जितना भी टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्ट है, आप लोग एक बार बना करके खाइए। अब हल्दी पाउडर एक चम्मच, नम नमक स्वाद अनुसार, आमचूर पाउडर मैं डाल रही हूँ, धनिया पाउडर डाल रही हूँ एक चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च में डाल रही हूँ और दही डाल रही हूँ। आमचूर पाउडर और दही मैंने दोनों डाल दिया है इसमें। ये टमाटर का स्वाद आ जाएगा इसमें, आप टमाटर इसको स्किप कर सकते हैं, बहुत महंगाई है टमाटर, इस, इसीलिए गाजर आप डालिए ज़रूर और आमचूर पाउडर, दही, ये सब डाल करके आप थोड़ा सा इसको पका लेना है। अब देखिए मसाला तेल छोड़ दिया है, इस टाइम में हम पनीर डालेंगे।
अब बॉईल किया हुआ आलू और चना इसमें डालेंगे, थोड़ा सा सो मिक्स कर लेंगे। लो फ्लेम में हम इसको पकाएंगे 10 मिनट के लिए, छोड़ देना है। 10 मिनट हो गया है अभी। अब मैं चेक कर रही हूँ, देखिए पानी बिल्कुल सूख गया, ड्राई ड्राई हो गया है। अब इसमें हम पानी डाल देंगे जो chhole से निकला था पानी, बॉईल किया हुआ पानी, छोला और आलू से निकला हुआ जो पानी मैंने रखा था उसको, वही पानी हमें सब्जी में डाल देना है और ढक कर के 10 मिनट के लिए पका लेना है। 10 मिनट के बाद हम इससे ढक्कन खोल करके देखेंगे, चेक करेंगे। अभी देखिए झोल बहुत ज़्यादा है इसमें से, और थोड़ा सा पकने देंगे 5 मिनट। 5 मिनट अभी हो गया है, chhole का कलर अभी चेंज हो गया है। आप इसको ज़रूर बना करके खाइए फ्रेंड्स। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ कसूरी मेथी थोड़ा सा। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक Share एंड subscribe कीजिए। देखिए बहुत ही ज़्यादा सुंदर।